मुझा आज की वीडियो में हम देखेंगे के बच्चे का सेंपल स्वेटर कैसे बनाते हैं हमारी इस वीडियो में हम जो स्वेटर बनाएंगे वो होगा न्यूबॉन से लेकर 5-6 मन तक क्योंकि जब हम न्यूबॉन का स्वेटर बनाते हैं तो वो हमें लूज रखना चाहिए ताकि उनको पहनाने में असान हो बड़े बच्चे का स्वेटर बनाने में वीडियो बड़ी हो जाती है और ठोड़ी प्रॉब्लम होती है इसलिए मैं न्यूबॉन का बनाना सिखा रही हूँ पर टेकनीक यही होगी तरीका यही होगा और आखिर में में डिस्क्रॉप्शन वाक्स में लिख दूंगी कि ईगर आगर आपके पास यहाली डिधाल नहीं है size की और जो आपके पास अवेलिबल है तो उस तरीके से आपको जो मैंने लास्ट वीडियो अपनी बताये लास्ट मैंने अपनी video अप्लॉड की थी उसमें आप देख सकते हैं कि फिर आप किस तरह घर डाले अंदासा वो आप वीडियो देख लीजेगा वो भी डिस्कुर्शन हो जाएगी आपको इस साइस के लिए हमें जो सबसे पहले है 54 जो है हमने घर स्लाई पे डालने है कास्ट ओन की वीडियो स्लाई पे घर डालने की वीडियो अगर आपको डिटेल में देखना चाहें तो वो डिस्कुर्शन में वो भी मिल जाएगी आपको एंड जो भी टेक्नीक इसमें इस्तिमाल होगी इस वैटर में वो सारी वीडियो आपको नीचे मिल जाएगी आप देख लीजेगा अगर आपने डीटेल में देखनी हैं तो सबसे पहले हम नौट बना लेंगे तेल आपने इस तरफ रखनी है और उन आपने इस तरफ रखनी है मैंने अपनी कास्ट ओन वाली वीडियो में डीटेल में समझाया हुआ है कि किस तरह सिलाई पे घर डालने चाहिए आप वहाँ पे देख सकते हैं हम यहाँ पे 54 घर डाल लेंगे सिलाई पे मैं पूरी कोशिश करूँगी कि यह स्वेटर में आपको सारी डीटेल के साथ समझा सको ताके आपको बनाने में असानी हो हम इसी तरह 54 घर जो है स्लाई पे डाल लेंगे यहाँ पे हमने 54 घर फंदे स्लाई पे डाल लिये हैं हमारे पास यहाँ पे काफी धागा बचा है वो उसको हम उसका हम छोटा सा बो बना लेंगे ताके हमें स्वेटर बुनने में मुश्किल ना हो यह धागा आप साइट्स सीने में भी यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले हम बॉर्डर बना लेंगे आपने गिन लेने हैं कि घर आपने पूरे डाले हैं क्योंकि फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है 54 हमने घर डाली हैं अब हमने सबसे पहले बॉर्डर बनाना है मैंने अपनी एक वीडियो में आपको सीधी और उल्टी साइड का बताया था जिसमें मैंने आपको बॉर्डर बनाना से खाया है एक सीधा एक उल्टा वाला ये रॉंक साइड होती है उल्टी साइड और ये आप लाइन देखरे recommend how to do बट जब हम बॉड़ बनाते हैं तो उसमें नियहीं से आछा कई सीधा एक उल्टा रड़ा रिया दो सीधोर रॉन्हाया कोई भी बॉड़ बना रहरे तो ही तरीका पैटर्न आपने hooti है इस वीडियो में एक दो सीध्य और दो उल्टे बनाएंगे हमने यहीं से शुरू करना है दो सीध्य और दो उल्टे दो सीध्य घर बुन लेंगे आप दो उल्टे आपको बार्डर बनाने की भी वीडियो अबर डीटेल में देखने हो तो वह भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रेप्शन में क्योंकि मैं यहां कोशिश कर रही हूँ कि तरीका आपको असाने से बता दूँ अच्छे से टेक्नीक्स आप मेरी दूस्ती वीडियो में देख सकते हैं फिर से हम दो सीधे घर बुनेंगे बहुत ही सिंपल सा यह बॉर्डर है जो भी निटिंग करता है उसको उसने काफी दफा यह बॉर्डर बनाया होगा जो नहीं करते हैं जो नहीं सीक रहे हैं वो आप मेरी हाव टू निटर बॉर्डर वाली वीडियो में देख सकते हैं इसी तरह हमने सारी जो हैं घर बुन लेने हैं हमने यहां पर सारे जो घर हैं दो सीधे दो उल्टे करके सारे घर बुन लिये हैं यहां पर अब हम जो बैक साइड होगी वापस जाएंगे जो रो होगी हमारी वहाँ पे आपने देखना है कि जो घर आपके पास उल्टे हो उस पे आपने उल्टा बुनना है जो आपके पास सीधे हो उस पे आपने सीधा बुनना है ये दो घर आपके पास उल्टे हैं आपने इनको उल्टा बुनना है जो आपके पास सीधे हों उसको आपने सीधा बुन लेना है थोड़ा सा खींच लेना है आपको ताकि यह जो यहाँ पे दो सीधे दो उल्टे की वज़े से आप आगे करते हैं धागा उसके गैप ना आए ऐसी तरह आपने यह सारी स्लाइबी इसी तरह दो सीधे दोल्टे करके बुन लेनी हैं जहां पे दो सीधे आपके पास हों आपने उनको सीधा बुनना है इस तरह और जो आपके पास उल्टे हों वो आपने उल्टे बुनने हैं इस तरह से यह आप देख रहे होंगे कि यहां पे आपको थोड़ा से शेप नजर आ रहा है इसी तरह सारे घर आपने बुन लेने हैं तक्रीबन जितनी आपको बॉडर की लेंथ चाहिए एक इंच आधा इंच जाँ जितना भी हम इसी तरह सारी लाइने बुन लेंगे दो सीधे दोल्ट करके यहां पे हमने बॉडर बना लिया है जो के हमारा बॉडर है सेवन रोज का साथ सलाईयों का बॉडर है हमारा एक इंच का यह बॉडर है आप हमारे पास आप इसे बड़ा भी बना सकते हैं चोटा भी बना सकते हैं जो भी आपके पास साइज है वैल बिल जिसके लिए आप बनाना चाह रहे हैं उसकी size के साफ से आप बार्डर बना लीजे रो हम गिन लेते हैं कि हमारे पास किती रोज हैं यहां पर एक तो तीन चार पांच छे साथ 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 साइय हमने बुनी दो एक दो सीधे दो उल्टा घर करके हमने यह बार बनाया है टू इंटू टू रिप जिसे कहते हैं इसका भी पैटर्न आपको डिस्कुप्शन में मिल जाएगा डिटेल में अगर आपने देखना हो तो आचा उसके बाद यह हमने बादर बना के खतम कर लिया बादर जब आप बढ़ाए तो वह अपे डिपेंड करता है कि आप मेल के लि किये हैं सब कुछ हर चीज आपने नोट डाउन करनी है इससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि हम बुनाई कर रहे होते हैं आगे चलके हम बूल जाते हैं कि हमने क्या कि आके घर डाले क्योंकि हमें इसी तरह बैक का या फ्रंट का पार्ट भी बनाना होता है तो इस इसी लिए हमें वैसा ही बनाना होता है तो यह चीज आप प्रीज नोट कर लीजेगा आचा साथ बनने के बाद जो हमारी आठवी सिलाई होगी जो के बॉड़ी के लिए हम शुरू कर रहे हैं उसके लिए हम काउंटिंग अलग से शुरू करेंगे वन से लेकर क्योंकि यह इसे पुल्ती सलाई होगी स्टॉकनेट स्टिच से हम बनाएंगे स्वैटर तो बट पहला एस तिप यह होगा कि जो हम पहली रोह बनेंगे बॉर्ड के बाद वहां पर हमने बीच में अगर हमारे पास 54 यहां पर स्टिच घैथ तो हम 27 घर बुनने के बाद 27 घर बुनने के increase करेंगे और फिर 27 बुनेंगे बीच में इसलिए हम बढ़ाएंगे क्योंकि हमें वी ने की shipping के लिए एक घर चाहिए अगर आप round बना रहे होते तो उसकी हमें ज़रुत नहीं थी तो हमने यहां पे 27 घर बुन ली है आप हम गिन लेते हैं 2, 4, 6 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 26 27 जहां से और 27 जहां से आप गिन लीजेगा एक दफाँ अब हमने सीधे सीधे यह घर बुने हैं हमने कोई घर यहां पे उल्टा नहीं बुना और दूसरी बात यह साइड यह आप लाइन देख रहे हैं यह है right side और यह wrong side तो हमने जो sweater की body शुरू करनी है वो हमने right side से शुरू करनी है इस चीज का खयाल रखिएगा आप इस तरफ से ना शुरू कर लीजेगा इस तरफ से शुरू करनी है हम यहां पे make one technique से एक घर बढ़ाएंगे हम यहां से यह आप देख रहे होंगे बीच में यह धागा उठा लेंगे और इस पे रख लेंगे इस चिलाई पे तुरू बैक लूप हमने यह घर सीधा सीधा बुन लेना है तुरू बैक लूप इसलिए चूकर अगर आप सीधी तरह मैं एक दफ़ा और दिखा देती हूँ अगर आप यहां से इसको बुनते तो बहुत बड़ा गैप होल बन जाता है अगर आप तुरू बैक लूप इससे हैं तो होल नहीं बनेगा गेप नहीं आएगा हमने घर यहां पर बढ़ा लिया अब हमने सारे घर सीधे सीधे बुन लेने हैं पूरी सिलाई इसी तरह क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया कि हम यह स्टॉकनेट स्टिच से स्वेटर बुनेंगे सिंपल स्वेटर है जिसमें इसे सीधी स्लाई होती है पूरी एंड वापसी में जब हम मुर्ते हैं तो उल्टी स्लाई होती है तो एक सीधी एक उल्टी करके हम स्टॉकनेट बुनके हमारा यह स्वेटर बनाएंगे पहली रो में जो बॉरी के लिए हमने रो शुरू की है रो वन अब हम इन्हें काउंट नहीं करेंगे अब हम बॉरी के लिए रोज अलग से काउंट करेंगे पहली रो में हमने सारे घर सीधे बुने बीच में डिवाइक करके स्टिचेज 27-27 एक घर बढ़ाया एक घर बढ़ाने के बाद सारे घर बुन लिए अब हम जो मुडेंगे वापस बेक साइट से वो सारे घर हमने उल्टे बुन लेने है पूरी सलाई उल्टी हमने बुन ले जरूरी नहीं आपके पास 54 ही घर हो अगर आप टॉडलर का बना रहे हैं तो आपके पास 80 या 85 या 99 भी हो सकते हैं आप इसका हाफ कर ले 80 का 40-40 हो जाएगा वो आप उसे साब से देख लीजेगा जो आपको लेंथ चाहिए विट चाहिए उसे साब से आप घर डाल तो हम सारे सारी ही सलाई हमने सीधी सीधी बुन लेनी उल्टी बुन लेनी है जो के वापसी की सलाई है वापस जब हम मोड रहे हैं यहां पर हमने सारे घर जो थे दूसरी सलाई के वो उल्टे उल्टे बुन लिए हैं एक सलाई हमने सीधी बुनी जिस पर एक घर हमने वो भी आप देख सकते हैं कि उसका जो शेप है वो बिलकुल फियर आया है होल नहीं आया अगर हम दूसरी तरफ से सीधी तरफ से बुनते थू बैक लूप नहीं बुनते ऐसे तो हमारा गय पाता और उस घर को भी हमने उल्टा ही यह देखें पीछे की तरफ से उल्टा ही से बुनना है क्योंकि हम यह स्वेटर स्टॉक्निट से बुन रहे हम 5.5 इंच तक इससे इसी तरह बुन लेंगे आर्म होल तक पर के बाद हम हमारे आम हों के लिए कटिंध करना शुरू करेंगे तो 5.5 इंच तक आप सीधा सीधा इसी तरह इसको बुनिए सीधी रों और आ उल्टी स्लाई बुननी है इसी तरह करके आपने सारी स्लाईया बुन लेनी है हम काउंट करेंगे कि हमें कितनी स्लाईय मिल रही हैं 1.5 इंच और वर वर यदिनध फाइब नहां एक निटिंग करने के बाद बुनाई करने के बाद यहां पर हमने 45 इंच 3.5, 5.5 inches बुन लिया है आप देख सकते है 5.5 inches हमें हमने ये body के लिए बुनाई यहाँ पे कर ली है और तकरीबन साड़े 9 inches जो हमें width मिली है जिसमें से हमें 9 inches width मिलेगी क्योंकि जब हम स्वेटर की side सीते हैं तो उसमें भी आपका आदा इंच ला जाता है जब दोनों साइडों से हम उसकी sly कर देते हैं तो 9 inch हम कहें कि हमें width मिल गई है इसकी और साड़े 5 inches बुनाई करने की बाद जो के आम होल तक की बुनाई है यहां पर बुनाई करने तक के बाद हम रोज देख लेते हैं कि हमें कितनी मिली हैं कितनी सलाई हमने बुनी हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 35, 34 ठीक है पर हमने measurement देखनी है आप जब सलाईय गिल लेते हैं तो आपको ज्यादा असानी हो जाती है फ्रंट पार्ट बनाने में यह बैक वाला पार्ट है अब हम यहां पर आके साड़े 5 inches बुनने के बाद यहां पर हमने पहले border बुनाया साथ सलाईयों का फिर हमने यहां पर जब एक सलाई बुनी एक घर यहां पर बनाया हमारे पास 55 stitches आ गए उसके बाद हमने साड़े 5 inches यहां तक बुनाई की है stock net stitch से सीधा बस एक सीधी सलाई एक उर्ड़ी सलाई अब यहां पर हम बाजू के लिए arm hole के लिए cutting शुरू करेंगे जिसे decreasing भी का जाता है यहां पर सबसे पहले हम दो घरों को कम करेंगे decrease करेंगे arm hole के लिए सबका अलग अलग तरीका होता है arm hole के लिए cutting करने का मैं सबसे पहले दो घर कम करूँगी यहां पे बाइंड ओफ के तरीके से दो घर बुने पहले वाले घर को आप इस घर के उपर गुजार के ड्रॉप कर देंगे फिर एक घर बुनेंगे आप और फिर ये पीछे वाले घर को आप लेकर और इसके उपर आपने गुजार लेना है ये हमने दो घर यहाँ पे बंद किये हैं आर्मोल के लिए उसके बाद आपके पास जितने भी घर हैं वो आपने सारे सीधे सीधे बुन लेने हैं अगर टॉडलर का स्वेटर है या एडल्ट का है तो आप उस हवसे घर बंद करें गैंग वर額्जम्पल अगर टॉडलर का स्वेटर हे तो आप पहले clar garden कर लें उसके बाद एकके कर दो बंद कर लें यहां कुछ कहते हैं कि बेशक गिरा हुआ हो कुछ फरक नहीं पड़ता तो मुझे बहुत बुरा लगता है जब शोल्डर से गिरा हुआ होता है तो मैं कुछ स्यादा ही डिखरीज कर देती हूं घरों को बट आप देख लीजेगा शोल्डर की मेजरमेंट लेके कि आपको किते इंचिस चाहिए शोल्डर उससे साब से आप घरों को कम कर लीजेगा कि आपको शोल्डर आखिर में कितना चाहिए क्योंकि हमें गले का भी cutting करनी होती है तो खयाल रखना पड़ता है कि गले की भी measurement हमें पूरी मिले जो लोग बनाते रहते हैं sweater उनके लिए ये चीजें समझना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा और जो नहीं करते सीख रहे हैं वो कोशिश करके जिस तरह मैंने घळर डाले हैं जितने मैंने घर डाले के जिस तरह मैं sweater बना रही हूं उस तरह से जब आगर आप एकальном बना लेंगे तो एक स्वेटर छोटा से बना लेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अब आपने किस तरह से बनाना है कितने घर ज्यादा कम करने कितने डालने घर एंड एवरीथिंग यहाँ पे हम सारे घरों को सिधा सिधा बन लेंगे चुकि जब दूसरे आर्म होल की दूसरी साइट के वाले आर्म होल की कटिंग होती है तो वो आप पिछली तरफ जब मुड़ते हैं उस तरफ से करते है जिस तरह हमने यहाँ पे सीधी सलाइया बन के इसको बंद किया हमने यहाँ पे उल्टी स्लाइया बुनके इसे बंद करना है परल वाइस क्योंकि हमारे पास यह उल्टी साइड है इसे बुना हमने उल्टा फिर हमें इसे भी उल्टा बुन लिया दो गरों को हमने उल्टा बुन लिया फिर पहले वाले घर को हमने दूसरे वाले घर के उपर से गुजार के ड्रॉप कर दिया यह आप देख सकते है फिर से एक घर बुना और पिछले वाले घर को इसके उपर ड्रॉप कर दिया यहां से भी दो घर हमने बंद कर दिये और इस तरफ से भी दो बंद कर दिये अब ये सारे घरों को हमने उल्टा बुन लेना है सारे घर उल्टा बुन लेंगे उसके बाद हम हर रो में एक एक घर को घटाएंगे डिक्रीज करेंगे दोन साइट से ताके आग मोहल का जो शेप है बाजू का वो अच्छे से आए और जितना हमें शोल्डर चाहिए वो भी मिल जाए मैंने दो घर चार घर दो-दो करके बंद किये हैं हमें दोनों तरफ से पांच-पांच करके 10 घर टोटल डिक्रीज कर देने हैं साइज के हिसाब से जो इस स्वेटर की साइज है आप एक दफा इस साइज का स्वेटर बना के देख लें सेंपल बना के रख लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा इंफिक्ट ट्रैक्टिस होती है इस चीज से आपकी कि बंदा करता रहता है अंदाजा हो जाता है कि अब इससे कितना बड़ा और कितने घर डालने चाहिए तो हमें कितना बड़ा मिलेगा स्वेटर कितना कितनी विट मिलेगी कितनी लेंथ मिलेगी उससे और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके पास जो स्लाइँ अवेलिबल होंगी उससे बहुत बड़ा फरक होता है कि आपके पास कौन सा number salon अवेलेबल है पास दफा ऐसा होता है कि number तो से में होता है लेकिन different companies की जो salon होती है उसकी जो होती है size में भी difference होता है thickness में difference होता है तो वो अलग मिलती है मैं अंदाजन तो आपको बता सकती हूँ कि कितने घर डालने चाहिए किस size के लिए लेकिन एक दफा जो तरीका मैंने आपको बताया है मेरी पिछली वीडियो में वो करके देख लें या इस तरह एक चोटा सा स्वेटर बना के देख लें आपको अंदाजा हो जाएगा कि कितने घर आपने डालने चाहिए यहाँ पे हमने दो घर कम किये डिक्रीस किये यहाँ पे हमने यहाँ तक सीधे सीधे घर भुने सारे घरों को फिर वापस जब हमोड रहेते तो हमने यहाँ पे काते sorry for this यह इसलाई लग गया है यहाँ पे नाकों में प्लीज इस चीज़ का खयाल रख़िएगा बहुत दफ़ा आपके नाखों में स्लाई लग जाती है मैं दूसरा इस टेप आपको बता दूँ यहां पर दो घर बंद किये दोनों तरफ से अब हम एक घर बंद करेंगे उसी तरह से जिस तरह से दो बंद किये थे दो घर बुन लेंगे और पिछले वाले घर को इसकी उपर से गुजार के बंद कर देंगे और दूसरे सारे घरों को हमने सीधा सीधा बंद लेना है सलाईयां तीक ही होती है शार्प होती है बहुत इस चीज़ का पीस खयाल रखा करें क्योंकि फिर आपके हाथ में लग जाती है तो क्यूंकि हाथ से बुनाई का कामी सारा हाथ से होता है तो डिफिनेटली फिर आपको प्रॉब्रम हो जाएगी ज्यादा लेंध वाले वीजियो स्वाले बनानाया बड़े-बड़े पैटर्न्स एकाने में यही प्रॉब्रम होती है कि फिर आप आपको वीडियो की लेंद बढ़ानी पड़ती है, नेटिंग ज्यादा करनी पड़ती है, आपको बुनाई ज्यादा करनी पड़ती है बट होप सो के आपको ये help हो जाए इससे, तो ये बहुत है मेरे लिए ये जो हम पार्ट बना रहे हैं वो बैक का पार्ट है पहले हम बैक बना लेते हैं ताकि हमें अंदाजा हो जाता है कि फिर हमें कितना डीप गला चाहिए और कहां से हमने वीनेक की कटिंग शुरू करनी है चाहे वो राउन में हो, चाहे वो वीनेक में हो क्योंकि जब आप यू आप डला बना रहे हैं, उसके लिए भी आपने पहले बैक बनानी है है क्योंकि back के cutting थोड़ी ओ ती और रौंड गले में और जू फ्रंट होता है। उस पाट्री कटिंग थोड़ी पहले हो जाती है ज्यादा एज़िस के साथ अगर half in य piace to definitely one and a half in मेंज फ्रंड की होगी क्योंकि फेर बौर्डर भी बनता है उसन romantic सारे घर हम सिधे-सिधे बुन लेंगे अब हम वापस मुड़ेंगे तो यहां पे भी हमने पर्ल वाइज उल्टी स्लाइब उनके एक घर कम कर देना है आब तीन घर यहां से बंद हुए तीन घर यहां से बंद हुए ठीक है अब सारी स्लाइब हमने सीधी-सीधी बुन लेनी है और उसके बाद जिस तरह मैंने आपको एक एक घर कम करना बताया अभी उसी तरह हम दो दफा और एक एक घर दोनों तरफ से बंद करेंगे दो घर सिर्फ हम शुरू में बंद करेंगे उसके बाद एक एक करके हमने हर स्लाई में एक एक घर बंद करना है यहां पर हमने पांच घर इस तरफ से और पांच घर इस तरफ से पांच स्टिच इस पांच स्टिच इस तरम बोथ साइड दोनों तरफ से कम कर दिये हैं जिस तरह मैंने आपको बताया था पहले दो उसके बाद एक दो तीम अलग अलग लाइनों पर उसके बाद अब हमने सारे सारी रोज जितनी भी है सारी सलाईया वो सीधी सीधी ही बुन्नी है यहां तक आपने घराई की कटिंग के यहां पर डिक्रीज की सारी स्टीचे और उसके बाद आप सीधी सीधी रोज लाइब लेंगे और इसी तरह ही एक सीधी, एक उल्टी, एक सीधी, एक उल्टी करके हम 9.5 इंचे तक सीधा सीधा बुन लेंगे क्योंकि हमें जो measurement चाहिए वो है 10 इंचे लेंथ चाहिए हमें क्योंकि मैंने आपको बताया कि जब भी आप हाथ का स्वेटर बनाएं तो वो खुला हो और लंबा हो क्योंकि बच्चे ताकि आसानी से पहन सके पहनाने में असानी हो इसी तरह हम साड़े नौँचे तक इसकी कर लेंगे, बुनाई कर लेंगे अबट आप एक चीज़ का खयाल रखिए का पहले हमारे पास 55 स्टिचे थे उसके बाद हमने 5 शांसे 5 शांसे कम किये 10 कम हुए तो हमारे पास कित्ते बचने चाहिए 45 45 स्टिचे गिन के नोट कर लीजेगा क्योंकि यह जो होते हैं स्टिप्स होते हैं वह हमें फ्रांट पार्ट बनाने में बहुत काम आते हैं क्योंकि आपको सारी तीजियल याद नहीं रहती हैं और अकसर आप पूरा पार्ट बनाने के पाद आपको याद नहीं रहता bind on करने के बाद के आपने कितने घर कहां पे छोड़े थे तो 10 घर कम किया आपने और उसके बाद आपके पास 45 बाचे अब आपने सीधी सीधी जो है साधे 9 इंच तक इसकी सीधी सीधी बुनाई करनी है उसके बाद हम कटिंग करेंगे बैग के बैग गले की ओके यहां पर हमने साधे 9 इंच इस नाइ एन हाफ जो है इंच इस बुनाई कर ली है जो कि हमें लेंथ पूरी रखनी है पूरी देखनी है जब हम मेजुमिन करेंगे आफर में तो हमें 10 इंच इसकी लेंथ चाहिए तो हमने 9 इंच इहां पर बनाई कर ली है बॉर्डर के साथ और अब हम यहां पर बैक पार्ट की जो नेक है उसकी कटिंग करेंगे हमें 2-2 इंच का यहां पर बॉर्डर रखना है और उसके इलावा हमने कटिंग करनी है तो तीन यहां से और तीन यहां से एक्स्ट्रा स्टिचेस हमने रखने हैं ताके फिर हम उसकी कटिंग कर सकें तो सबसे पहले यहां पर देखें यहां से हमने कटिंग करना शुरू करी थी दो एक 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 ठीक है इस तरह से हमने कटिंग करी थी इसकी अब हम शुरू करेंगे बैक की नेक की कटिंग घरों को आप आगे कर लें जब हम आगे कर लेते हैं घर तो इससे हमारी जो है वो बुनाई फास भी हो जाती है और असान भी हो जाती है सबसे पहले हम यहां पर सीधे सीधे 15 स्टिचेज 15 घर बुन लेंगे सीधे सीधे यहां पर हम सीधे सीधे 15 घर जो हैं बुन लेंगे 12 घर जो होंगे वो हमारे शोल्डर के लिए होंगे और तीन जो घर होंगे उसकी हम कटिंग करेंगे बैक के लिए 2, 4, 6, 8, 10 दो, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15 दो, 4, 6, 8, 10, 12, 14, हम फिर सीधे लेते हैं इस्वारी दो, 4, 6, 8, 10, 12, 14, हमें 15 चाहिए घर घर प्लीज अच्छे से गिन लीजेगा क्योंकि बहुत फरक पड़ता है इस चीज़ से अगर आप कम या ज्यादा कर लें तो क्योंकि हमें दोनों बरावर साथ चाहिए, सेम चाहिए अब जो बीच में घर हमारे पास बचे हैं पहले हम उनको bind off कर देंगे, बंद कर देंगे ये इस तरह से एक घर बुन लेंगे, दूसरा घर बुन लेंगे और पहले वाले घर को इसके उपर गुजार लेंगे, bind off जिस तरह करते हैं इन 15 घरों को हमने अभी हाथ नहीं लगाना, जो बीच में बचे हैं हम उनको bind off कर रहे हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 इनको हाथ नहीं लगाना, दूसरे जो घरें वो bind off करने हैं हमें उनको बुनते जाना हैं सीधा सीधा और bind off करते जाना है इस तरह से, हम सारे 15 स्टिचे हमारे पास बीच में हैं, हम सारे 15 स्टिचे हम बंद कर देंगे पहले, 15 एक शोल्डर पे हमने रहने देने हैं, 15 दूसरे पे क्योंकि हमने तीन घर दोनों तरफ से decrease करने हैं, काट देने हैं, कटिंग करनी हैं आप चाहें तो लास वो पे एक या दो घर सिर्फ बुन के दूसरी स्लाइप बाइंड आफ कर सकते हैं, लेकिन अगर बैक की कटिंग अगर अच्छी हुई हुई हो तो बच्चे हो या बड़े हो उनको चुबन होती है, अगर अच्छे से कटिंग कर अच्छी हुई हो तो इसलिए ज्यादा अच्छा होगा कि थोड़ा सा डीप रखें ताकि उनको उल्जन ना हो, कुछ बच्चे ऐलर्जिक भी होते हैं, दो, चार, छे, आट, तस, बारा, चौदा, पंद्रा, तीन घर हमने और बाइंड आफ करने हैं, आप गिनते रहा करें, जब दूसरी के स्टिचे के हमें किते बाकी चाहिएं, दो, चार, छे, आट, तस, बारा, चौदा, पंद्रा, फिफ्टीन घर, फिफ्टीन स्टिचे पंद्रा स्टिचे हमारे पास यहां पे हैं, अब हम उनको सीधा-सीधा बुर लेंगे, सीधा-सीधा हमने सारे घरों को यहां पे बुन लिया, हम देख लेंगे एक दफा, तो, चार, छे, आट, दस, बारा, चौदा, पंद्रा, तो, चार, छे, आट, दस, बारा, चौदा, पंद्रा, अब हमने, पहले, ये वाला शोल्डर बुनना है, इसकी कटिंग करनी है, उसके बाद वो पूरा करने के बाद, हमने यहां से, अलग से, इसकी कटिंग करनी है, और शेप देना है, शोल्डर को, हम वापस जाएंगे, ये मेन पार्ट है, प्लीज, इसको अच्छे से समझ लीजेगा, मैं इसी लिए एक-एक रो इसमें बता रहे हूं, ताकि आपको असानी हो, तीन घर हमारे पास एक्स्ट्रा है, बारा घर हमने रहने देना है, और तीन घर डिक्रीज करना है, हर एक रो में, जब हम मुड़ेंगे, यहां से, गले की साइट से, हमने बुन लिए, हम वापस आए, अब हमने, फिर, यहां से एक घर डिक्रीज करना है, आप चाहें तो, एक दफा दो डिक्रीज कर लें, और फिर लास में एक दफा डिक्रीज कर लें, लेकिन इससे शेप अच्छा आएगा, बाकी आप सेंपल बना के एक दफा चेक कर लीजेगा, जिस तरह से आपका अच्छा बन रहा हो, आपको अच्छा समझ आ रहा हो, आप उसी तरह से कर लें, हमने एक घर यहाँ पर घटाया, वापस आए, अब हम इन सारे घरों को सीधा सीधा बुन लेंगे, यही तरीके कार अगर आप किसी डिजाइन, पैटरन वाले स्वेटर के साथ भी अगर करना चाहें, तो कर सकते हैं, कोई भी डिजाइन रख सकते हैं स्वेटर पे, हम फिर वापस आएंगे, अब हमने, फिर से एक खर डिक्रीज करना है, मुझे यह नेक की कटिंग में हमेशा बहुत प्राब्लम होती थी, जब मैं नया सीख रही थी, स्वेट बनाना, इसलिए मैं आपको डीटेल में यह चीज़ बता रही हूँ, बैक और फ्रन्ट, नेक की कटिंग के लिए, सारे घर हमने बन लिए, अब हम फिर से वापस आएंगे, यह प्लीज चीज़ें लिखते जाएगा, कहां से किते घर आपने डिक्रीज किये, कितनी रोज आपकी हुई, यह बहुत आपको फायदा देगी, फ्रन्ट पार्ट बनाने में भी और दुबारा जब आप किसी चोटी या बड़ी साइस का स्वेटर बना रहे होंगी, क्योंकि जो भी मैं जानती हूँ, कोशिश कर यूँ, मैं सब आपको समझाओं, सब बताओं, दो घर हमने यहाँ डिक्रीज किये, तो चार, छे, आठ, दस, बारा, बारा, बारा चाहिए, इसलिए एक और घर हमने डिक्रीज कर देना है, अगर आपको बैकने एक ज्यादा डिप नहीं चाहिए, तो आप जरूरी नहीं है, कि तीन ही घर डिक्रीज करें, मुझे थोड़ी डिप इसलिए चाहिए, क्योंकि फिर बार्डर भी बनता है, उस पर, बार्डर बनता है, तो वो और थोड़ा उपर आजाता है, आपको शुरूर में ज्यादा डिप लगेगा, आप इस तरीके से एक स्वेटर बना लेंगे, तो आपको अंदाजा हो जाएगा, हम ये आखरी सलाई, पुल्टी बन लेंगे, यहां पर हमने तीन घर डिक्रीज किये, अब इस तरफ से भी हमने यहां पर 15 घर हमने छोड़े हुए थे, अब हम ये धागा काट लेंगे, थोड़ा धागा ज्यादा छोड़िएगा, क्योंकि शोल्डर के लिए सीने में हमें काम आता है, आप कैसी भी टेक्निक से शोल्डर सी रहे हैं, मिला रहे हैं, आपको धागा चाहिए होगा, आपको फिर प्रॉब्लम नहीं होगी दूसरा धागा लेने की, अब हम दूसरे शोल्डर के लिए, उन ले लेंगे, और ये जो स्लाई है, इसी स्लाई से हम, इसी स्लाई से हम ये घर, घर में ये स्लाई इंसर्ट करेंगे, बैक साइड है, तो हमने घर उल्टे बुनने हैं, और परल वाइज जो है, हमने घरों को डिक्रीज करना है, कम करना है, ये हमने घर बुना, हमने दूसरा घर बुन लिया, मैंने दो धागों से इसली बुना है, ताकि ये थोड़ा सा पक्का हो जाए अंदर, बार में निकल ना आए, हम ये एक घर इसके उपर गुजार लेंगे, एक घर डिक्रीज किया, क्योंकि हमने हर लाइन में एक ही घर, हर रों में एक ही घर डिक्रीज करना है, हम फिर सारे घरों को सीधा-सीधा बुन लेंगे, इस वाले शोडर में हमने क्या किया था, सारे घर बुने थे, वापस आये थे, फिर इस तरफ से डिक्रीज किया था, गले का इस तरफ से हमने इस तरफ से डिक्रीज करना है, गले की नेक की साइड से, तो इसलिए ये हम जब वापस जा रहे हैं तो उसमें कर रहे हैं, घर ड सारी सलाई बुलन लेंगे 14 घर हैं हमारे पास क्योंकि एक हमने डिक्रीज कर लिया है ये जो हमने दो धागों से यहां पे एक घर बुना था इसको पक्का करने के लिए धागे को उसको हम साथ में बुन लेंगे और इधर से तोड़ा खींच लीजेगा ताकि यहां पे कोई होल ना बने गैप ना आए फिर से हमने दो घर बुने और एक घर डिक्रीज कर दिया इस तरह से बाइंड उफ करके मैंने यह गला इसलिए डीप रखा है ताकि छोटे बच्चों को अलर्जी है या इचिंग है तो उनको कोई परिशानी ना हो दूसरा आपके पास ऑप्शन यह भी होता है कि आप शोल्डर बटन लगा दें क्योंकि जो छोटे बच्चे होते है उनको बहुत उलजन होती है खास तोर पर न्यूबॉण को स्वेटर पहनाने में बहुत उलजन होती है इसलिए ज्यादा तर लोग फ्रंट ओपन ही स्वेटर न्यूबॉण के लिए बनाते हैं बट मैंने आपको सिखाना था तरीका तो जहरी बात है इसलिए बट मैंने ये लूज रखा है और अगर आप भी बनाईएगा तो मैं आपको ये पहले सी बता दूँ कि प्लीज लूज रखिएगा बच्चों के अगर गार्मेंट जो स्वेटर वगेरा कुछ भी होता है आप लूज रखेंगे तो उनको पहनाने में असानी होती है वो परिशान नहीं होते है और नेक तुमेंट पार्ट है गला उसका खयाल रखना चाहिए ताके उनको उलजन ना हो बड़ो को भी उलजन होती है इस चीज़ का एक खयाल रखा करें वापस आएंगे एक आखरी घर हम डिक्रीज करेंगे गिन लें गिन लीजेगा क्योंकि आप होता है कि ज्यादा घर बंद कर देते हैं तो चार चे और तरस पारफ एक आखरी घर है यहां पर हम बंद करेंगे यह हमने बंद कर दिया ठीक है बड़ आप देख सकते हैं कि यहां पर रोज ज्यादा है अगर आप काउंट कर लीजेगा डिक्रीज करने के बाद सारी रोज आप काउंट कर लीजेगा क्योंकि फिर आपके पास टाइम होगा मेरे पास अभी फ्लाल वीडियो में टाइम नहीं है इसलिए मैं यहां से बिन लेती हूं एक तो तीन चार पांच छे साथ आड़ हमने यह भी देखना कि तेन घर कम करदी है और अब रस हमने यह देखना है क्योंकि डिफिरंट स्टेron बें होती है कटे हम् biggest तो डेपिश्टली उम्हें कितनी रोज होती है अ मैं कितनी रर्वा स्टीय है वरना आपका size में मसला हो जाएगा तो decrease तो हो गए हैं अब हमने last में दूस लाइँ बुन लेनी है size बराबर करने के लिए दोनों तरफ से रोज एक जितनी करने के लिए हमने ये बराबर कर लेना है अगर आप सारी details तरीके से लिख लेंगे तो आपको पिलकुल परिशानी नहीं होगी front part बनाने में हमने रोज इकुल कर लिए हैं यहां पर दोनों साइब की ठीक है और आप को मैं बताती हूं अभी के धागे दोनों किस तरफ से होगे ठीक है आच्छा यह हो गए हमारे रोज इकुल हो गई है ठीक है आप यह देख लें कि यह धागा इस तरफ आया है और यह भी इस तरफ आया है धागा दोनों इस तरफ होना जरूरी है अगर नहीं है तो मतलब आपकी रोज बरावर नहीं है और यह जो जहाँ पर ये धागा है ये आप आखर में वी इन कर सकते हैं पर पहले Brazil पूरा बनाने के बाद बॉडर बना लेंगे गले का उसके बाद वी इन जितने भी होंगे वो आखर में होंगे हमने पूरी बॉरी बनाई हमें देखें यहां पे अब उसके बाद बैक की कटिंग की यह जितना भी है गेप है उपर नीचे है यह सारा कवर हो जाता है जब आप गला बनाते हैं बॉर्ड बनाते हैं गले का हम देखते हैं हमारे पास अब लेंध कितनी आई है 10.5 यहां पे हमारे पास जो है लेंध हाई है हमें चाहिए थी 10 बट यह इसलिए कि जब हम 10.5 हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें यहां पे भी सीना होता है रहे शोल्डर को और शोल्डर यह के उपर हो जाता और शूल्ड़रवी सीधा नहीं होता है आप सीधे मेज़रमेंट ले रहे होते हैजाई बात शोल्डर बनाने के बाद बच्चे का यह शोलडर बड़े रहे होता है तो 6-7 फैंश उयो नस पर देखेश में महें चाहिए हो गई है तो definitely next video में हमारा जो होगा वो front part होगा front part में भी आपने यहां तक बिलकुल same रखना है उसके बाद जो है हम यहां से भी नेकी cutting करेंगे thank you so much for watching में वीडियो अलाफिस